आज मैं आपसे मशरूम की ऐसी चटपटी सब्ज़ी शेयर करने जा रही हूँ, जो पूरे YouTube पर आपको कहीं नहीं मिलेगी और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है और मुश्किल से पंद्रह मिनट में बन भी जाता है। बस आपको ये recipe थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो जाते जाते प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि हमें आपकी लाइक का काफ़ी इंतज़ार होता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है 200 ग्राम मशरूम और इसे अच्छे से धो लिया है और मैं इसे काट ली हूँ दो दो भागों में। तो अब मैं इसे डाल रही हूँ एक भगोने में। बस इस मशरूम को बनाने के पहले हमें थोड़ी सी तैयारी कर लेनी है। हमें दो मीडियम साइज़ के प्याज को लच्छे में काट कर और कुछ लहसुन की कलियों को इस तरह से तेल में फ्राई करके निकाल लेना है और इसे बिना पानी के ही पीस लेना है। तो अब इस कटे हुए मशरूम में मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच धनिया धनिया, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा से थोड़ा कम काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच मीट मसाला। इसके बाद मैं डाल रही हूँ फ्राई किया हुआ प्याज और लहसुन का पेस्ट और एक बड़ा चम्मच दही। दही इस recipe की सबसे ख़ास इंग्रेडिएंट्स है। इससे हमारी ग्रेवी भी काफ़ी अच्छी बनेगी। और लास्ट में मैं डाल रही हूँ स्वादानुसार नमक। अब इसे अच्छे से मिलाकर पाँच मिनट के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। इसके बाद भगोने में मैंने डाला है सरसों का तेल और यहाँ पर मैंने खड़ा जीरा और कुछ गरम मसाले लिए हैं। आपको जो भी गरम मसाला पसंद है आप ले सकते हो। तो जैसे ही तेल गर्म हुआ, हमें डाल देना है ये जीरा और गरम मसाला। और जीरा का हल्का ब्राउन होने पर हमें गैस को कर देना ऑफ़ और इसी तेल में मैं पहले डाल रही हूँ हल्दी। इसके बाद हमें डालना है मैरिनेट किया हुआ मशरूम। अब इसे अच्छे से चलाकर हम गैस को कर देना है ऑन और ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। तो देखिए, पाँच से दस मिनट में मशरूम से पानी अलग हो गया है। अब हमें ग्रेवी के लिए डाल देंगे थोड़ा पानी, क्योंकि इसकी ग्रेवी ना काफ़ी अच्छी लगती है और पाँच मिनट हमें इसे ढककर पकाना है। तो देखिए, पाँच मिनट के बाद हमारी चटपटी mashroom ki sabji रेडी हो गई है और इसे रोटी के साथ खाइए या फिर चावल के साथ, काफ़ी अच्छा लगता है।